Hello friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल KSK यानी कि कहानी sub ki में। मैं हूं आपका फ्रेंड, आपका दोस्त अनीस। दोस्तों, आखिर तमाम अड़चनों के बाद संजय लीला भंसाली की फिल्म Padmavati का First Look जारी कर दिया गया है। First Look के साथ ही ये भी साफ हो गया है कि फिल्म एक दिसंबर दो हज़ार सत्रह को रिलीज़ होगी। बुधवार को रणवीर सिंह ने ट्वीट कर जानकारी दी थी कि Padmavati का पोस्टर गुरुवार को रिलीज़ हो सकता है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि Padmavati फिल्म की कहानी रानी Padmavati की ज़िंदगी पर आधारित है। फिल्म में दीपिका पादुकोण रानी Padmavati की भूमिका में नजर आएंगी। वहीं शाहिद कपूर फिल्म में दीपिका के पति यानी रावल रतन सिंह का रोल कर रहे हैं। ये देखना दिलचस्प होगा कि फिल्म में रणवीर सिंह अलाउद्दीन खिलजी के रोल में हैं। ऐसा पहली बार है जब रणवीर नेगेटिव रोल में नजर आएंगे। दीपिका पादुकोण, रणवीर सिंह और संजय लीला भंसाली की तिकड़ी गोलियों की रासलीला रामलीला के समय से मशहूर रही है और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर सौ करोड़ की कमाई की थी। फिर ये तीनों साथ आए बाजीराव मस्तानी में। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर अच्छी कमाई की और अब ये तीनों फिर साथ आने वाले हैं Padmavati में। देखना होगा कि ये फिल्म क्या कमाल करती है। हालांकि फिल्म को शूटिंग के वक्त से ही काफ़ी समस्याओं और विवादों का सामना करना पड़ा है। तो दोस्तों, आप बताइए कि आपको रणवीर सिंह और दीपिका पादुकोण की जोड़ी कैसी लगती है और क्या आप Padmavati देखने जाएंगे? अगर हाँ तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। Thanks a lot for watching this video. Take care friends, bye bye.